इस बीच गिरिराज सिंह ने आ, इंडिया अलायंस पर बड़ा हमला बोला है। गिरिराज सिंह ने कहा कि विपक्ष धर्म के आधार पर आरक्षण देकर हिंदुओं के खिलाफ साजिश कर रहा है। लालू यादव सनातन को खत्म कर पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। गिरिराज सिंह ने केजरीवाल पर भी हमला किया और कहा है कि केजरीवाल को लगता है मोदी के नाम से डर लगने लगा है।
बिहार में आज जिन पांच सीटों पर वोटिंग हो रही है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बेगूसराय की सीट है, क्योंकि गिरिराज सिंह यहां से चुनाव मैदान में है। गिरिराज जी, पिछली बार चार लाख से भी अधिक मतों से आपकी जीत हुई थी, इस बार क्या उम्मीद है?
उससे अधिक जाएंगे। इस बार यहाँ कम्युनिस्टों का जमीन जोध होगा और नरेंद्र मोदी को 400 के पार ले जाने में बेगूसराय सहित बिहार के 40 के 40 सीट होंगे। किशनगंज की सीट भी आएगी। मैं किशनगंज के मतदाताओं से कहता हूं, धर्म के आधार पर नहीं, राष्ट्र के आधार पर आप मत डालें।
इस चरण के ठीक पहले धर्म के आधार पर आरक्षण का मुद्दा बड़ा जोर शोर से उठा लालू यादव के बयान के बाद, आपको लगता है इसका असर होगा?
देखिए, इस बार भी आरक्षण, ये धर्म के आधार पर आरक्षण देना, ये देश के हिंदुओं के साथ साजिश है। ये लालू यादव जी कल तक कहते थे पिछड़ों की बात, पिछड़ों की बात कह करके पंद्रह साल रहे सत्ता में। अब वो कह रहे हैं मुसलमानों को आरक्षण दो। अगर मुसलमानों को आरक्षण देंगे इसका मतलब हिंदुओं को समाप्त करना चाहते हैं, और ये भाजपा के रहते ये संभव नहीं है। सनातन को समाप्त करके पाकिस्तान बनाना चाहते हैं क्या?
और आपने एक अपील भी की कि वोटिंग के दौरान एक जांच की जाए बुरके में जो लोग हैं।
हाँ, मैंने कहा है, वजह ये कि बुरके में अगर कोई जाती है तो ये अधिकार है पोलिंग एजेंट को उनके चेहरे की पहचान करना। इसे धर्म के आधार पर नहीं देखना चाहिए। चुनाव आयोग का इंस्ट्रक्शन है, अगर बुरके में कोई जाती है, अगर हमें शक है पोलिंग एजेंट को, तो वो बुरका से चेहरा हटा करके देख लें, तब हाँ।
बोगस वोटिंग की संभावना भी है।
तो देखिए।